नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Sale Voucher की एंट्री विदाउट इन्वेंट्री। तो दोस्तों, जैसा कि पिछली वीडियो में हमने आपको पांच एग्जाम्पल दिए थे, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पांच एंट्रीज पास की थी। हम यहाँ पर ऑल्ट एफ वन करके आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पर हमने पांच एंट्रीज पास की थी, जिसके अंदर हमने आपको बताया था कि आप बिना इन्वेंट्री के, यानी अगर आपके पास कोई स्टॉक नहीं है और बिना स्टॉक के आप एंट्री पास करना चाहते हैं परचेज की, तो आप किस तरीके से पास कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सीजीएसटी और एसजीएसटी का भी आपको यूज़ करके दिखाया था। तो इसी तरीके से अगर आप Sale Voucher की एंट्री पास करना चाहते हैं बिना स्टॉक के, बिना इन्वेंट्री के, तो आप कैसे कर सकते हैं, आज हम आपको वो बताने वाले हैं। अगर आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी है तो लिंक के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के इसे देख सकते हैं। अदरवाइज मैं आपको आई बटन पर भी आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं। तो स्कैप करके हम लोग यहाँ से बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के बाद हम आ जाते हैं गेटवे ऑफ टैली पर। गेटवे ऑफ टैली पर आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है वाउचर्स के अंदर। वाउचर्स में जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी प्रेजेंट में हमारे पास परचेज वाउचर यहाँ पर ओपन है और परचेज वाउचर की जगह पर हमें क्या करना है, सेल करना है। तो सेल करने के लिए हम यहाँ पर प्रेस करेंगे एफ एट। एफ एट प्रेस करते ही आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर पार्टी की डिटेल, सेल लेजर का डिटेल और आइटम वगैरह की डिटेल हमसे मांग रहा है। तो बेसिकली हमारे पास तो कोई आइटम की डिटेल है ही नहीं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस एच। जैसे हम यहाँ पर कंट्रोल प्लस एच प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने तीनों इन्फॉर्मेशन रिप्रेजेंट हो चुकी हैं, जिनके बारे में मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। यहाँ से हमें सिलेक्ट करना है एस वाउचर को। एस वाउचर को सिलेक्ट करने के बाद जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं हम डायरेक्टली जंप कर जाएंगे Sale Voucher पर। अब यहाँ पर हमें सबसे पहले पार्टी का लेजर क्रिएट करना पड़ेगा। तो पार्टी का लेजर क्रिएट करने से पहले हम समझते हैं अपने क्वेश्चन को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है उसके अंदर लिखा है कि आदित्य को हमने पचास हजार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसे का सामान बेचा, जिस पर हमने 18% का इंट्रा स्टेट टैक्स प्राप्त किया। अब ये इंट्रा स्टेट टैक्स क्या होता है, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि इंट्रा स्टेट टैक्स आपके सेम स्टेट में लगाया जाता है, जैसे सीजीएसटी और एसजीएसटी। अगर आप सेम स्टेट में किसी भी सामान को खरीदते या बेचते हैं तो उस सिचुएशन में आपका इंट्रा स्टेट टैक्स लगेगा, यानी सीजीएसटी और एसजीएसटी, जिसके बारे में मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूं। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये जो अमाउंट है हमारा, इसी अमाउंट में ये सभी टैक्स हमारा इंक्लूडेड है, जिसमें हमारे पास वस्तु की कोई भी जानकारी नहीं है, क्योंकि छोटी या बड़ी बहुत सी वस्तुएं हमने यहाँ पर उसे बेची हैं। तो इस क्वेश्चन को आप किस तरीके से सॉल्व करेंगे, तो इसके लिए हम चले जाते हैं वापस से टैली स्क्रीन पर। टैली पर आने के बाद यहाँ पर हमें सबसे पहले पार्टी का लेजर क्रिएट करना है। तो लेजर क्रिएट कैसे करते हैं इसके बारे में भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। मैं यहाँ पर डायरेक्टली आपको लेजर क्रिएट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको प्रेस करना है ऑल्ट के साथ सी। जैसे आप ऑल्ट के साथ सी प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर विंडो ओपन हो जाएगी और ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको अपना लेजर टाइप करना होगा। तो यहाँ पर हमारी जो पार्टी का नाम है हम यहाँ पर टाइप करेंगे। तो यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं आदित्य। आदित्य लिखने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे यहाँ पर अंडर ऑफ कैपिटल अकाउंट अभी हमारे सामने दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है सेंड्री डेबिटर। जैसे आप यहाँ पर एस टाइप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखाई देगा सेंड्री डेबिटर। आपको यहाँ पर सेंड्री डेबिटर सेलेक्ट कर लेना है। अब सेंड्री डेबिटर और सेंड्री क्रेडिटर के बारे में भी मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ, मैं एक बार फिर से आपको रिमाइंड करा देता हूँ। सेंड्री क्रेडिटर तब यूज़ किया जाता है जब जिससे हम माल खरीदते हैं। जैसे मान लीजिए जिस पार्टी से हम किसी भी सामान को खरीद रहे हैं तो वो पार्टी हमारे लिए सेंड्री क्रेडिटर कहलाई जाती है, और जिस पार्टी को हम कोई भी वस्तु बेचते हैं वो हमारा सेंड्री डेबिटर यानी कि हमारा कस्टमर होता है। तो यहाँ पर हम आदित्य को सामान बेच रहे हैं, इसलिए हम इसे अंडर ऑफ सेंड्री डेबिटर रखेंगे। सेंड्री डेबिटर रखते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको एंटर एंटर करके यहाँ पर नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है स्टेट आपको दिल्ली ही सिलेक्ट करना है, क्योंकि हमारा जो टैक्स यहाँ पर लग रहा है वो इंट्रा स्टेट टैक्स है, क्योंकि हमारा स्टेट भी दिल्ली है और जहाँ पर हमारा माल बिक रहा है वो भी दिल्ली में ही है। तो इसलिए हम यहाँ पर दिल्ली को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर पिन कोड डालते हुए आप नीचे की तरफ एंटर एंटर करके सेव कर देंगे। अगर आपके पास पार्टी का पैन कार्ड डिटेल है तो आप फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन टाइप में रेगुलर रखते हुए एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर आपको पार्टी का जीएसटी नंबर फिल करना होगा, तो यहाँ पर हम पार्टी का जीएसटी नंबर फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रैंडमली हमने कोई भी नंबर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर टाइप कर दिया है और उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने एक और इन्फॉर्मेशन आ गई जो कि आपकी परचेज में भी आपके सामने आई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि set alter additional GST detail, क्या आप इसकी एडिशनल जीएसटी डिटेल फिल करना चाहते हैं? तो यहाँ पर आपको इसे येस करना है, यानी वाई प्रेस करके आपको यहाँ पर एंटर प्रेस कर देना है। जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एडिशनल जीएसटी डिटेल के अंदर आपका स्टेट रिप्रेजेंट होगा। तो यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है is the party a transporter, क्या ये ट्रांसपोर्टर है? तो यहाँ पर आपको इसे येस कराना है, एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जीएसटी नंबर बाय डिफॉल्ट यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। आपको जीएसटी नंबर को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेव कर देना है। सेव करने के बाद यहाँ पर आपको अपना डिलीवरी नोट नंबर टाइप करना होगा, यानी जो डिलीवरी आप कर रहे हैं उसका एक नंबर आपको जनरेट करना होगा। तो हमारा जो डिलीवरी नंबर है वो एग्जाम्पल के लिए हमारा वन है, तो हम यहाँ पर वन को टाइप कर लेते हैं। आपके केस में जो भी नंबर होगा आपको यहाँ पर वो नंबर टाइप करना होगा। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे आपकी डेट यहाँ पर आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगी। यहाँ पर आप डेट मॉडिफिकेशन कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर हम इसे एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं डिस्पैच डॉक्यूमेंट नंबर, यानी जब आपने डिस्पैच किया था, जिसके थ्रू डिस्पैच किया था, उसका डॉक नंबर आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर ट्रिपल वन टाइप कर देते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्पैच थ्रू, यानी किस चीज़ के थ्रू डिस्पैच हुआ है, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं ट्रक। ट्रक लिखने के बाद जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है डेस्टिनेशन, यानी आपका सामान किस जगह पर डिलीवर होगा, उसका नाम आपको यहाँ पर लिखना है। तो हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं जड़ोदा।
झड़ोदा लिखने के बाद जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं कैरियर एजेंट नेम आपसे मांग रहा है, यानी कौन सा पर्सन है जो इस सामान को वहां तक डिलीवर करेगा उसका नाम आपको यहाँ पर देना होगा। तो हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एग्जाम्पल के लिए कोई भी नाम। तो हमने यहाँ पर टाइप कर दिया पंकज। पंकज के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। बिल ऑफ लैंडिंग नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा, आपके बिल का क्या नंबर है वो आपको यहाँ पर डालना होगा। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर वन टाइप कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस कर लेते हैं। यहाँ पर आपको अपनी डेट देनी होगी, किस डेट पर आप इस सामान को डिस्पैच कर रहे हैं, डिलीवर कर रहे हैं, तो वो डेट देकर के आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना होगा। मोटर व्हीकल नंबर में आपको ट्रक का नंबर डालना होगा, जिस गाड़ी से आपका सामान डिलीवर किया जा रहा है उसका नंबर आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो हमारे केस में हम ट्रक के थ्रू माल को डिलीवर कर रहे हैं, तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर कोई भी ट्रक का नंबर टाइप कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम इसे एंटर प्रेस करके सेव कर देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी पार्टी की डिटेल्स आपके सामने दिखाई दी जाएगी। यहाँ पर भी आपको एंटर एंटर करके इसको सेव कर देना है। और यहाँ पर ध्यान रहे प्लेस ऑफ सप्लाई में आपको दिल्ली ही रखना है, क्योंकि हम जो सप्लाई कर रहे हैं वो दिल्ली से सप्लाई कर रहे हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर दिल्ली को सिलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे। तो आप देख सकते हैं आपके डेबिट साइड में आपको यहाँ पर अमाउंट फिल करना होगा, यानी कितने का अमाउंट आपका है। तो यहाँ से चले जाते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो अमाउंट है वो पचास हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसे का है। तो यहाँ पर हम वो अमाउंट फिल कर लेते हैं। अमाउंट को फिल करने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आपको यहाँ पर मेथड ऑफ एडजस्टमेंट में यहाँ पर आपको न्यू रेफरेंस रखना है। न्यू रेफरेंस रखते हुए आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर अगर आप ड्यू डेट देना चाहते हैं तो ड्यू डेट दे सकते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पर कोई भी ड्यू डेट दे देते हैं एग्जाम्पल के लिए। मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया ten days. Ten days type करने के बाद यहाँ पर हम एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं 11 अप्रैल 2023 का आपका यहाँ पर ड्यू डेट आपको दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पर हम इसे एंटर करके यहाँ पर सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद यहाँ पर आपको एक लेजर क्रिएट करना पड़ेगा सेल्स का। तो या तो आप यहाँ से जाकर के क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और या तो फिर यहाँ पर ऑल्ट सी प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सेल्स का एक लेजर क्रिएट करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर बना लेते हैं सेल्स अकाउंट और उसके बाद अंडर ऑफ डाल देंगे इसको सेल्स अकाउंट के। सेल्स अकाउंट में डालने के बाद यहाँ पर आप टाइप ऑफ लेजर में इसे नॉट एप्लीकेबल रखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेटरी डिटेल के अंदर आपको यहाँ पर जीएसटी को सिलेक्ट करना है, क्योंकि हम इसके ऊपर जीएसटी अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर जीएसटी को सिलेक्ट करते हुए हम नीचे की तरफ आएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिस्ट ऑफ ऑप्शंस के अंदर हमें यहाँ पर गुड्स को सिलेक्ट करना है, क्योंकि हमारे पास वस्तु है जिसको हम यहाँ पर सेल कर रहे हैं। तो गुड्स को लेते हुए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे मेथड ऑफ कैलकुलेशन में आपके सामने दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, बेस्ड ऑन क्वांटिटी और बेस्ड ऑन वैल्यू। तो यहाँ पर हम जीएसटी का जो भी कैलकुलेशन है बेस्ड ऑन वैल्यू रखेंगे। तो यहाँ पर बेस्ड ऑन वैल्यू रखते हुए हम यहाँ पर इसे एंटर करके सेव कर देंगे। यहाँ पर एंटर एंटर करके सेव करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपसे inventory allocation for sale account में आपसे क्वांटिटी, रेट, अमाउंट वगैरह मांग रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास कोई भी डिटेल नहीं है, तो इसलिए हम यहाँ पर एंटर प्रेस कर देंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे हमारा क्रेडिट साइड में पचास हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसा आपके सामने आपको दिखाई दे रहा है। और डेबिट साइड में आप देख सकते हैं आदित्य की तरफ भी पचास हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
लेकिन यहाँ पर हमने जीएसटी को भी अप्लाई करना है, यानी इसी अमाउंट के अंदर हमारा जीएसटी भी इंक्लूडेड है 18% का, तो हमें वो यहाँ पर ऐड करना है। तो उसे आप किस तरीके से ऐड कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको परचेज में बताया था कि यहाँ पर आप कैलकुलेटर के माध्यम से इसको कैलकुलेट करके यहाँ पर बाकी का अमाउंट यहाँ पर फिल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास जो टोटल अमाउंट है वो पचास हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसे का है, जिसमें कि 18% का अमाउंट माइनस करके बाकी अमाउंट हमें यहाँ पर टाइप करना होगा और जो 18% का हमारा टैक्स अमाउंट है उसे हम यहाँ पर सीजीएसटी और एसजीएसटी में यहाँ पर डिवाइड करके लिख देंगे। तो चलिए मैं आपको इसे करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको प्रेस करना है alt plus C. Alt plus C press करते ही आप देखेंगे आपका कैलकुलेटर आपके सामने यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर हम इस अमाउंट को यहाँ पर फिल कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया पचास हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसा, जिसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 18% से और एंटर प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा जो अमाउंट है नौ हज़ार नब्बे पॉइंट सिक्सटी थ्री पैसा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यही अमाउंट आप देख सकते हैं यहाँ पर बाय डिफॉल्ट फिल भी हो गया। तो बेसिकली हमें यहाँ पर जो अमाउंट फिल करना है वो इस अमाउंट में से इस अमाउंट को माइनस करने के बाद जो अमाउंट बचेगा वो यहाँ पर फिल करना होगा, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था। तो ये फटाफट हम कर लेते हैं, चाहे तो आप इसी कैलकुलेटर की मदद से भी ये काम कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, बैकस्पेस दबा के हम वापस से इसी अमाउंट पर आ जाते हैं और यहाँ पर हम प्रेस करते हैं ऑल्ट सी वापस से। ऑल्ट सी प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है वापस से अपना अमाउंट। तो पचास हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसे में से हमें माइनस करना है nine zero nine zero point zero six. और इसके बाद जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका इकतालीस हज़ार चार सौ दस रुपये पॉइंट ट्वेंटी नाइन पैसा आपके सामने यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। मैं आपको एग्जाम्पल में एक बार यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो टोटल अमाउंट था वो पचास हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसा था, जिसमें कि अट्ठारह प्रतिशत का हम यहाँ पर टैक्स निकाल रहे हैं और बाकी अमाउंट का हम यहाँ पर सेल कर रहे हैं और बाकी का जो हमारा इंट्रा स्टेट टैक्स है उसको हम यहाँ पर रिसीव करेंगे। तो इसके लिए हम वापस से चले जाते हैं टैली पर। टैली पर आने के बाद यहाँ पर आपको क्रेडिट साइड में एक और लेजर क्रिएट करना पड़ेगा सीजीएसटी का। आप देख सकते हैं यहाँ पर पिछली वीडियो में हमने सीजीएसटी का यहाँ पर लेजर पहले से ही क्रिएट कर रखा था। इसको सिलेक्ट करके हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं सीजीएसटी में बाकी अमाउंट हमारे सामने यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो गया। अब यहाँ पर मैं आपको दोबारा से एक बार दिखा देता हूँ कि सीजीएसटी का लेजर आपको कैसे क्रिएट करना है। आपको बैकस्पेस दबाना है और इसका अल्टर ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर प्रेस करना है कंट्रोल प्लस एंटर। जैसे आप यहाँ पर कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर सीजीएसटी का लेजर आपको दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर आपको इसे अंडर ऑफ डालना है ड्यूटीज एंड टैक्सेस के। इसके बाद जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सीजीएसटी का लेजर आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है GST, इनके बारे में मैंने पिछली वीडियो में पूरी डिटेल आपको दे दी है। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ टैक्स लगाना बता रहा हूँ। तो हम यहाँ पर सीजीएसटी को सिलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आपको यहाँ पर हाफ परसेंटेज देना है, यानी कि हमारा जो टोटल टैक्स है आप देख सकते हैं हमारा जो टोटल टैक्स है वो यहाँ पर 18% का है। तो यहाँ पर हमें जो उसका टैक्स देना होगा वो हाफ यानी 9% देना होगा, क्योंकि सीजीएसटी और एसजीएसटी जो होता है वो IGST का हाफ होता है। तो यहाँ पर हम 9% देते हुए यहाँ पर एंटर करेंगे। राउंडिंग मेथड को हम यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल करते हुए यहाँ पर इसे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो टैक्स है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें जो अमाउंट फिल करना है सीजीएसटी में वो इस अमाउंट का हाफ फिल करना, यानी 9090.6 पैसे को हम डिवाइड कर देंगे 2 से और हाफ अमाउंट हम यहाँ पर सीजीएसटी में रखेंगे और हाफ अमाउंट हम यहाँ पर एसजीएसटी में रखेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर वापस से इसी अमाउंट को सिलेक्ट करते हुए ऑल्ट सी प्रेस करेंगे और ऑल्ट सी प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको अपना अमाउंट फिल कर लेना है। तो जैसे हम यहाँ पर अमाउंट फिल कर लेते हैं, 9090.06 हमने टाइप कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पर डिवाइड करेंगे 2 से और डिवाइड 2 करते ही जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं सीजीएसटी में हाफ अमाउंट यहाँ पर ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो गया। इसी तरीके से हम वापस से क्रेडिट करेंगे एसजीएसटी को और यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे एसजीएसटी और एसजीएसटी को सिलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं बाकी का जो बचा हुआ अमाउंट था वो भी यहाँ पर आपके सामने रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारा जो अमाउंट है वो नीचे की तरफ आप देख सकते हैं क्रेडिट और डेबिट साइड दोनों ही साइड में यहाँ पर बैलेंस इक्वल आपको दिखाई दे जाएगा। तो इस तरीके से आप सेल वाउचर की एंट्री पास कर सकते हैं विदाउट इन्वेंट्री यानी बिना स्टॉक के, जिसमें हमने आपको जीएसटी टैक्स भी लगाकर दिखाया है। तो यहाँ पर हम एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप नरेशन देना चाहें तो दे सकते हैं। यहाँ पर हम नरेशन में कुछ भी टाइप नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर आपको एंटर प्रेस करना और यहाँ इसे एक्सेप्ट कर देना। एक्सेप्ट करते ही आप देखेंगे हमारा जो पहला क्वेश्चन था वो यहाँ पर हमारा सॉल्व हो चुका है। अब बढ़ते हैं हम लोग दूसरे क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें हमने लिखा है कि हमने आनंद को 20,500 रुपए का सामान बेचा जिस पर हमने 12% का इंटर स्टेट टैक्स प्राप्त किया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो टैक्स है वो इंटर स्टेट है, यानी कि IGST की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं और IGST के अंदर आपका 12 का 12% का टैक्स एक साथ लगता है। तो इसकी एंट्री हम किस तरीके से टैली में करेंगे, चलिए आइए देखते हैं। टैली में आने के बाद यहाँ पर आपको डेबिट साइड में वापस से एक पार्टी का लेजर क्रिएट करना है। तो यहाँ पर हम प्रेस करेंगे ऑल्ट सी और ऑल्ट सी प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी जो पार्टी का नाम है वो यहाँ पर आनंद है। तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे आनंद। आनंद टाइप करने के बाद जैसा कि मैंने आपको बताया था ये अंडर हो जाएगा हमारे सेंडी डेबिटर के। एंटर प्रेस करते ही आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर आपको अपना वो स्टेट सेलेक्ट करना है जहाँ पर आपने अपना वो सामान बेचा है। यानी कि हमने यहाँ पर IGST की बात की है तो यहाँ पर हम अदर स्टेट को सेलेक्ट करेंगे।
सेम स्टेट में कभी भी IGST यूज नहीं होता, यानी इंटर स्टेट टैक्स कभी भी सेम स्टेट में नहीं लगाया जाता। तो यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना पड़ेगा जिस स्टेट में आपने अपने सामान को बेचा है। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर गोवा को सेलेक्ट कर लेते हैं। गोवा को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको पार्टी की पूरी डिटेल फिल करनी है। एंटर एंटर प्रेस करके आपको नीचे आ जाना है। पार्टी का पेन नंबर अगर आपके पास है तो फिल कर सकते हैं, अदरवाइज हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन टाइप में आपको रेगुलर रखते हुए एंटर प्रेस करके नीचे आ जाना है। बाकी के सभी ऑप्शंस के बारे में मैं डिटेल वीडियो आपको बनाकर बता दूंगा। यहाँ पर आप एंटर करके नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको जीएसटी नंबर फिल करना होगा, यानी गोवा का जो भी जीएसटी नंबर है आपकी पार्टी का वो नंबर आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो आप देख सकते हैं हमने रैंडमली यहाँ पर कोई भी नंबर टाइप कर दिया है एग्जाम्पल के लिए, और यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आपको यहाँ पर भी सेट अल्ट्रा एडिशनल डिटेल को यहाँ पर येस कराना है। येस करते ही आप यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे गोवा, और यहाँ पर भी आपको इस ऑप्शन को येस कराते हुए नीचे आ जाना है। आप देख सकते हैं उसके जीएसटी नंबर आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर आपको एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करते ही आपको यहाँ पर इसे एक्सेप्ट करते हुए नीचे आ जाना है, और उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको अपनी पूरी डिटेल्स फिल कर लेनी है जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था। तो यहाँ पर हम फटाफट सारी डिटेल फिल कर लेते हैं। सभी डिटेल्स को फिल करने के बाद यहाँ पर हमें एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं आपका पार्टी का डिटेल यहाँ पर आपको दिखाई दे जा रहा है। एंटर एंटर करके आपको यहाँ पर इसे सिलेक्ट कर लेना है, और इसके बाद यहाँ पर आपको अपना अमाउंट फिल करना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारा जो टोटल अमाउंट है वो बीस हज़ार पाँच सौ रुपये का है। तो यहाँ पर अमाउंट टाइप कर लेते हैं। अमाउंट फिल करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है, न्यू रेफरेंस रखते हुए यहाँ पर आपको एंटर प्रेस करना है। ड्यू डेट अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं टेन डेज, और उसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही यहाँ पर आपको सेल्स का लेजर सेलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर सेल का लेजर आपको दोबारा बनाने की जरूरत नहीं पड़ती। आपको ध्यान रखना है कि कभी भी टैली के अंदर डुप्लीकेट लेजर क्रिएट नहीं किया जाता। जो भी लेजर आपको बनाना है वो डिफरेंट नाम से आपका बनना चाहिए। तो यहाँ पर हम सेल्स को वापस से सिलेक्ट करेंगे। सेल्स को वापस सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं आपसे नेम ऑफ क्वांटिटी आइटम्स वगैरह मांग रहा है। तो यहाँ पर भी हमारे पास इन्वेंट्री डिटेल नहीं है, तो यहाँ पर हम इसे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे दोनों ही side debit and credit amount में आपका इक्वल अमाउंट शो कर रहा है, बट यहाँ पर हमें IGST को भी यूज़ करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पर अमाउंट को सिलेक्ट करते हुए ऑल्ट प्लस सी प्रेस करेंगे। ऑल्ट सी प्रेस करते ही यहाँ पर हम टोटल अमाउंट को टाइप करेंगे। जैसे मान लीजिए हम टाइप करते हैं बीस हज़ार पाँच सौ रुपये, जिस पे हम मल्टीप्लाई करेंगे बारह प्रतिशत का, यानी हमारा जो टैक्स है वो बारह परसेंट का है। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं दो हज़ार चार सौ साठ रुपये का हमारा टोटल टैक्सेबल अमाउंट है जो कि हम यहाँ पर रिसीव कर रहे हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर बैक स्पेस वापस से दबाएंगे और वापस से ऑल्ट सी प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही यहाँ पर आपको टाइप करना है बीस हज़ार पाँच सौ, जिसमें से हम माइनस कर देंगे दो हज़ार चार सौ साठ रुपये। और जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं सेल्स अमाउंट हमारे सामने यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा अठारह हज़ार चालीस रुपये का, और बाकी का जो अमाउंट हमारा बचा है वो हमारी टैक्सेबल वैल्यू है, यानी कि यहाँ पर आपको IGST यूज करना है। तो यहाँ पर जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है IGST. IGST को जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका टोटल अमाउंट यहाँ पर आपके सामने आपको दिखाई दे जाएगा। मैं आपको बैक स्पेस करके वापस से दिखा देता हूँ। जैसे हम बैक स्पेस करके यहाँ पर कंट्रोल के साथ यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंदर हमने इसको एंटर ऑफ डाला हुआ है। एंटर प्रेस करते हैं यहाँ पर जीएसटी डाला हुआ है और यहाँ पर हमने IGST को सेलेक्ट किया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पर आप परसेंटेज में बारह परसेंट हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया हुआ है। राउंडिंग मेथड हमने नॉट एप्लीकेबल करते हुए यहाँ पर इसे सेव कर दिया है। तो सेव करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा टोटल अमाउंट आपके सामने रिफ्लेक्ट हो जाएगा। नीचे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो दोनों ही तरफ हमारा अमाउंट यहाँ पर बैलेंस बराबर आ रहा है। तो इस तरीके से आप टैली प्राइम के अंदर IGST का यूज कर सकते हैं विदाउट इन्वेंट्री। तो यहाँ पर हम इसे एंटर करके इसे भी यहाँ पे सेव कर देते हैं। इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो तीसरा क्वेश्चन है वो है कि हरमन को हमने इक्कीस हज़ार दो सौ रुपये का सामान बेचा जिस पर हमने कोई भी टैक्स प्राप्त नहीं किया। यानी कि यहाँ पर हमने जो भी सेल की है वो डायरेक्टली हमने सेल कर दी है जिसमें हमने कोई भी टैक्स यहाँ पर रिसीव नहीं किया है। यानी कि एक तरीके से सिंपल सेल एंट्री है। तो इसको आप किस तरीके से पास करेंगे, इसके लिए हम चलते हैं अपनी टैली स्क्रीन पर। टैली में आने के बाद यहाँ पर आपको ऑल्ट सी प्रेस करना है लेजर क्रिएट करने के लिए और यहाँ पर आपको अपनी पार्टी का लेजर क्रिएट करना है। जैसा कि मैंने अभी दो एग्जांपल्स में आपको बताया था। तो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं हरमन। हरमन टाइप करने के बाद यहाँ पर एंटर एंटर करके इसको अंडर ऑफ डाल देना है सन्ड्री डेबिटर के और उसके बाद आपको यहाँ पर एंटर एंटर करके जितनी भी डिटेल्स आपके पास पार्टीज की हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर फिल कर दीजिए। तो यहाँ पर हम एंटर एंटर करके नीचे आ जाएंगे क्योंकि पार्टी से हमने कोई भी टैक्स यहाँ पर रिसीव नहीं किया है, इसलिए हम यहाँ पर एंटर एंटर करके इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद यहाँ पर भी आपको वो सारी डिटेल्स फिल करनी है जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर फिलहाल हम अभी कोई डिटेल फिल नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर सीधे कंट्रोल ए प्रेस करेंगे। कंट्रोल ए प्रेस करने के बाद यहाँ पर भी आपको सीधे कंट्रोल ए प्रेस कर देना है, या तो फिर आप एंटर एंटर करके इसे यहाँ पे सेव भी कर सकते हैं। सेव करने के बाद यहाँ पर आपको अपना अमाउंट डालना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो टोटल अमाउंट है वो इक्कीस हज़ार दो सौ रुपये का है। तो यहाँ पर अमाउंट डाल लेते हैं हम इक्कीस हज़ार दो सौ रुपये और यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही मेथड ऑफ एडजस्टमेंट में न्यू रेफरेंस रखते हुए ड्यू डेट अगर आपको देनी है तो आप दे सकते हैं। अभी फिलहाल हम इसको ब्लैंक छोड़ रहे हैं और यहाँ पर हम इसे एंटर करके नीचे की तरफ आ जाएंगे। सेल्स अकाउंट यहाँ पर सिलेक्ट करते हुए जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इन्वेंट्री डिटेल आपसे पूछी जाएगी। तो यहाँ पर भी आपको कुछ फिल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास आइटम की कोई भी डिटेल नहीं है। तो यहाँ पर हम सीधे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं हमारा डेबिट और क्रेडिट साइड दोनों ही तरफ इक्वल बैलेंस आपको दिखाई दे रहा है। जीएसटी हमने यहाँ पर रिसीव नहीं किया है, इसलिए हम यहाँ पर टोटल अमाउंट को सेल में रखते हुए यहाँ पर इसे एंटर एंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम इस एंट्री को भी पास कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो फोर्थ क्वेश्चन है इसमें लिखा है कि हमने कैश के माध्यम से पंद्रह हजार पाँच सौ रुपये का सामान बेचा, लेकिन इस पर भी हमने कोई भी टैक्स प्राप्त नहीं किया। तो इसमें आप देख सकते हैं हमारे पास पार्टी की कोई भी डिटेल नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट हम यहाँ पर कैश को ही पार्टी समझकर इसमें एंट्री पास करेंगे।
क्योंकि जब भी हमारे पास किसी पार्टी की डिटेल नहीं होती तो यहाँ पर हम बाय डिफॉल्ट कैश ही रखते हैं। तो इसके लिए हमें जाना है वापस से टैली में। टैली में आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कैश का लेजर दिखाई दे जाएगा। कैश का लेजर आपको बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, जब भी आप टैली में कोई भी कंपनी क्रिएट करते हैं तो बाय डिफॉल्ट कैश का लेजर और प्रॉफिट एंड लॉस का लेजर बन जाता है। तो यहाँ पर आपको डायरेक्टली कैश को सिलेक्ट कर लेना है। कैश को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको पूरी डिटेल फिल कर लेनी है। यहाँ पर भी आपको सीधे कंट्रोल ए प्रेस करना है। कंट्रोल ए प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपना अमाउंट फिल करना है, जो भी आपका अमाउंट यहाँ पर था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैश के नीचे आपको कुछ करंट बैलेंस आपको दिखाई दे रहा होगा। इसको समझने के लिए आपको हमारी पिछली वीडियो परचेज वाउचर की देखनी पड़ेगी। उसमें हमने करंट बैलेंस ऐड करना आपको बताया था कि किस तरीके से आप, अगर आपके पास नेगेटिव कैश है यानी आपके पास कैश नहीं है, तो आप किस तरीके से कैश को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके लिए हम यहाँ पर सीधे डायरेक्टली अमाउंट फिल करेंगे। तो चले जाते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर। हमारा जो अमाउंट है वो पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का है। तो यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका सेल्स का लेजर यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे जाएगा। जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो इन्वेंट्री डिटेल में आपको यहाँ पर कुछ भी फिल नहीं करना, सीधे एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं आपका total amount debit and credit side में आपको दिखाई दे जाएगा। कैश अकाउंट आपका डेबिट हो जाएगा और सेल्स अकाउंट आपका क्रेडिट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल्स अकाउंट के अंदर हमारा जो करंट बैलेंस है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी तक हमने इतने अमाउंट की सेल्स कर दी है। तो यहाँ पर हम इसे एंटर करके सीधे सेव कर देंगे। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें लिखा है कि वस्तु बेची गई चौदह हजार दो सौ तीस रुपए की। यहाँ पर किसी भी पार्टी का नाम मेंशन नहीं है और ना ही यहाँ पर कैश मेंशन है। तो आपको पता होगा कि अगर पार्टी का नाम यहाँ पर मेंशन नहीं होता और ना ही यहाँ पर कैश लिखा होता है तो इसकी एंट्री भी हम लोग कैश के अंदर ही करते हैं। तो इसकी एंट्री करने के लिए हम चले जाते हैं टैली स्क्रीन पर। टैली में एंटर होने के बाद यहाँ पर आपको पार्टी की डिटेल की जगह यहाँ पर कैश रखना है। कैश रखते हुए यहाँ पर सभी डिटेल्स को फिल करते हुए सीधे कंट्रोल ए करिए, यहाँ पर भी कंट्रोल ए करिए, अमाउंट फिल करिए। टोटल अमाउंट हमारा कितना था यहाँ पर आप देख सकते हैं, टोटल अमाउंट था चौदह हजार दो सौ तीस रुपए का। तो यहाँ पर हम अपना अमाउंट फिल कर लेते हैं चौदह हजार दो सौ तीस रुपए और उसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर Sale Voucher को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर इन्वेंट्री डिटेल के अंदर भी आपको कुछ फिल नहीं करना, एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पर भी हमारी एंट्री पास हो चुकी है और क्रेडिट एंड डेबिट साइड में आप देख सकते हैं इक्वल बैलेंस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप एज वाउचर की एंट्री यहाँ पर पास कर सकते हैं विदाउट इन्वेंट्री यानी बिना स्टॉक के। अब मैं आपको एक बार बैलेंस शीट वापस से दिखा देता हूँ। स्कैप करके हम लोग बाहर आएंगे। बाहर आने के बाद आपको जाना है यहाँ से बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में जैसे आप यहाँ पर देखेंगे लायबिलिटी साइड में आप देख सकते हैं हमारे पास कुछ लायबिलिटीज आपको दिखाई देंगी, करंट लायबिलिटीज। करंट लायबिलिटी पे जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी ड्यूटीज एंड टैक्सेस आपको दिखाई देगा और सिंडिक क्रेडिटर की कुछ लायबिलिटी हमें यहाँ पे दिखाई देगी। तो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं पिछली वीडियो में आप देख सकते हैं डेबिट साइड में हमारा काफी टैक्स अमाउंट यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहा था क्योंकि हमने वहां पर परचेज की एंट्री पास की थी, यानी कि हमने वहां पर टैक्स को पे किया था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर टैक्स को रिसीव किया है, यानी जो टैक्स हमने यहाँ पर रिसीव किया है वो टैक्स अमाउंट यहाँ पर हमारे सामने रिफ्लेक्ट हो रहा है, लेकिन जो टैक्स हमने यहाँ पर पे किया था वो टैक्स अमाउंट यहाँ पर माइनस हो गया है और बाकी का जो अमाउंट है वो आपके सामने यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहा है। यानी कि जितना अमाउंट हमने अभी परचेज किया था उस पर हमने जो भी टैक्स अमाउंट पे किया था उस अमाउंट को माइनस करने के बाद जो एक्स्ट्रा टैक्स अमाउंट हमने पार्टी से यहाँ पर रिसीव किया है वो लायबिलिटी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। यानी 1500 की लायबिलिटी अभी हमारे ऊपर है, यानी इतना टैक्स हमें अभी भी सरकार को देना है, इसका टैक्स पे करना है। स्कैप करके हम लोग बाहर आएंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर सन्ड्री क्रेडिटर में कुछ अमाउंट हमारे सामने रिफ्लेक्ट हो रहा है। इस पर जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दीपक, कमल और मोहित, इन तीनों से हमने गुड्स को परचेस किया था। टोटल अमाउंट हमें यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख सकते हैं दिखाई दे रहा होगा छिहत्तर हज़ार पाँच सौ पॉइंट थर्टी फाइव पैसे का अमाउंट हमें यहाँ पर पे करना है इन तीनों पार्टीज को। अब तीनों पार्टी का जो अमाउंट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर अगली वीडियो बनाएंगे जिसमें हम इन सभी अमाउंट को पे करना बताएंगे। तो स्कैप करके हम लोग यहाँ पे बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो डिफरेंट इन ओपनिंग बैलेंस है, यानी पचास हज़ार रुपये का हमने कैश बैलेंस ओपन किया था, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको दिखाई दे रहा होगा। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं करंट पीरियड में भी हमारा कुछ अमाउंट रिफ्लेक्ट हो रहा है, यानी उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये का हमारा करंट पीरियड में हमारा अमाउंट रिफ्लेक्ट हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं करंट एसेट साइड में आप देख सकते हैं इतनी संपत्ति हमारे पास है, यानी करंट एसेट्स की अगर हम बात करें तो ये हमारी वो संपत्ति है जो करंटली अभी हमारे पास है। तो इसके ऊपर जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं अभी हमारे पास सन्ड्री डेबिटर से हमें इतना अमाउंट रिसीव करना है, यानी बानवे हज़ार दो सौ रुपये पॉइंट थर्टी फाइव पैसा हमें अभी अपनी पार्टी से रिसीव करना है। जैसे हम इस पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने इन तीन पार्टीज को सामान बेचा था जिससे हमें इतना इतना अमाउंट रिसीव करना है। तो रिसिप्ट की वीडियो भी मैं बहुत जल्दी आपको दे दूंगा जिसमें आपको इन पार्टीज से पैसा हमने कैसे रिसीव किया है इसके बारे में आपको बताया जाएगा। स्कैप करके हम लोग बाहर आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैश इन हैंड हमें यहाँ पर पचपन हज़ार रुपये दिखाई दे रहा है। अब ये पचपन हज़ार रुपये क्या है, तो जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कैश अमाउंट हमारे पास पचपन हज़ार रुपये है। पचास हज़ार रुपये तो हमने यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस में डाला था। और जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेबिट साइड में हमारा जो अमाउंट था, यानी ये अमाउंट हमारे पास पहले से ही पड़ा हुआ था, और क्रेडिट साइड में इतना अमाउंट हमारे पास वापस से क्रेडिट हो गया है जब हमने सेल किया था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पचास हज़ार रुपये का हमारा टोटल क्लोजिंग बैलेंस था, यानी ओपनिंग बैलेंस था जो हमने यहाँ पर अमाउंट कैश के लेजर में डाला था परचेज करते समय। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच हज़ार रुपये का अलग से डिफरेंस आ रहा है, क्योंकि जब हमने सेल किया है तो उसमें हमने कैश में पाँच हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाया है। वो अमाउंट आप देख सकते हैं यहाँ पर कैश में आपके सामने रिफ्लेक्ट हो रहा है। इस पर जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपकी पूरी एंट्री आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपने कितने का माल परचेज किया था, कितने का माल आपने सेल किया है कैश में, और टोटल आपको कितना प्रॉफिट हुआ है, टोटल अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। इसके बाद हम स्कैप करके यहाँ पर बाहर आ जाते हैं।
बाहर आने के बाद यहाँ से हम चले जाते हैं वापस से प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। प्रॉफिट एंड लॉस में जैसे हम यहाँ पर जाएंगे तो आप देख सकते हैं परचेज का टोटल अमाउंट हमारे सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर इतने का अमाउंट हमने सेल किया है, जिसमें हमें ग्रॉस प्रॉफिट हुआ है उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये का। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो टोटल अमाउंट परचेज किया था वो यहाँ पर इक्यानवे हज़ार एक सौ अस्सी पॉइंट ट्वेंटी नाइन का हमने अमाउंट परचेज किया था और सेल किया हमने एक लाख दस हज़ार तीन सौ अस्सी पॉइंट ट्वेंटी नाइन का और हमारा जो नेट प्रॉफिट है वो है उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये का यहाँ पर आपके सामने अमाउंट रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो ये हमारा प्रॉफिट है जो कि हमने यहाँ पर परचेज और सेल करते समय रिसीव किया था। तो दोस्तों इस तरीके से आप परचेज और सेल की एंट्री पास कर सकते हैं विदाउट इन्वेंट्री यानी बिना स्टॉक के, और प्रॉफिट और लॉस की बैलेंस शीट भी आप इस तरीके से मैच कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।